Rajasthan patrika संपादकीय गति सौ शब्द प्रति minute. Be ready three two one start. Tokyo Olympic के बाद पैरालंपिक में भारतीय खिलाड़ियों के ऐतिहासिक प्रदर्शन ने देश की खेल संस्कृति के लिए संभावनाओं के नए दरवाजे खोल दिए हैं विराम। पैरालंपिक में भारत के खिलाड़ियों का उन्नीस पदक, पाँच स्वर्ण कॉमा आठ रजत कॉमा छः कांस्य जीतना किसी चमत्कार से कम नहीं है विराम। भारत उन्नीस सौ अड़सठ से इन खेलों में शिरकत कर रहा है विराम। दो हज़ार इक्कीस से पहले तक किसी आयोजन में उसकी गिनती चार पदक से आगे नहीं बढ़ी थी विराम। इस बार हमारे होनहार खिलाड़ी पिछली सर्वोच्च पदक संख्या से चार गुना से भी आगे निकल गए विराम। उन्होंने साबित कर दिया कि जिनके हौसले बुलंद होते हैं कॉमा वे सफलता के नए अध्याय रचते हैं विराम। इन खिलाड़ियों की उपलब्धियां इस लिहाज से भी उल्लेखनीय है कि भारत में दिव्यांगों की एक बड़ी आबादी आज भी मूलभूत संसाधनों और सुविधाओं से दूर है। सरकारी स्तर पर उन्हें उपेक्षाएं झेलनी पड़ती हैं विराम। पैरा। यह विडंबना नहीं तो और क्या है कि पैरालंपिक में अवनी लेखरा कॉमा देवेंद्र झझाड़िया और सुंदर गुर्जर के पदक जीतने के बाद खुलासा होता है कि Rajasthan सरकार ने काफ़ी समय से अपने इन तीन कर्मचारियों को वेतन का भुगतान नहीं किया था कॉमा पैरालंपिक में तीनों के नाम चमके तो सरकारी महकमे की नींद टूटी विराम। आनन फानन में वेतन जारी किया गया विराम। कल्पना की जा सकती है कि जब विशेष दिव्यांगों को ऐसी दिक्कतों से जूझना पड़ता है कॉमा तो आम दिव्यांगों की क्या दशा होगी विराम। दिव्यांगों के साथ सम्मानजनक और समानता का व्यवहार करने के नारे तो खूब लगाए जाते हैं कॉमा जमीनी हकीकत कुछ और है विराम। पैरा। विभिन्न कानूनों व योजनाओं के जरिए इस वर्ग को अवसर सुलभ कराने की कोशिशें जरूर की गईं कॉमा लेकिन ढांचागत, संस्थागत व व्यवहार संबंधी बाधाएं दूर करने में हम काफ़ी पीछे हैं विराम। दस साल पहले की जनगणना के मुताबिक देश में दो दशमलव अड़सठ करोड़ दिव्यांगों में से बीस फीसदी चलने फिरने में अक्षम हैं कॉमा जबकि उन्नीस फीसदी देख नहीं सकते विराम। केंद्र सरकार ने दो हज़ार पंद्रह में सुगम भारत अभियान शुरू किया था। इसका मकसद सार्वजनिक स्थलों, परिवहन और IT सेवाओं को दिव्यांगों के अनुकूल बनाना था।
इस अभियान की सुस्ती का एक सच एक संसदीय समिति की रिपोर्ट में उजागर हो चुका है। इसके मुताबिक छः साल में सिर्फ उनतीस दशमलव सात प्रतिशत भवन ही दिव्यांगों के लिए सुगम बनाए जा सके हैं। पैरा पैरालंपिक में भारतीय खिलाड़ियों के शानदार प्रदर्शन की पृष्ठभूमि में देश के दिव्यांगों के लिए ठोस योजनाओं और नीतियों की ज़रूरत है विराम। मूलभूत सुविधाओं व संसाधनों के साथ उनकी खेल संबंधी ज़रूरतों को भी पूरा किया जाएगा कॉमा तो भावी खेल आयोजन में कई और होनहार देश का नाम रोशन करेंगे पूर्णविराम। पैरा सफल नेतृत्व के लिए आवश्यक है कि एक लीडर अपने दृष्टिकोण को व्यापक बनाए विराम। लीडर सुनिश्चित करें कि वे अपने अधीनस्थों और साथियों के बारे में पूर्वानुमान या आकलन न करें, भले ही वे परिवर्तन के प्रति प्रतिरोध उत्पन्न कर रहे हों विराम। इसे भारतीय विश्व दृष्टिकोण में दर्शन, लीला और दिव्य योजनाओं की उपमाओं का विश्लेषण करके व्यापक रूप से समझा जा सकता है विराम। पैरा सर्वशक्तिमान त्रिदेव में से एक भगवान विष्णु का हर अवतार भौतिकवादी जगत में न केवल चारों ओर प्रसन्नता और आशा लेकर आता है कॉमा बल्कि दूसरों के अनुसरण के लिए उदाहरण प्रस्तुत करता है विराम। एक अवतार के रूप में वे मानवीय चुनौतियों का अनुभव करते हैं और अपनी लीला से ऐसे उदाहरण प्रस्तुत करते हैं जो प्रासंगिक और प्रामाणिक हैं विराम। लीला को अक्सर लोगों के विचार और स्थितियों में हेरफेर करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले नाटकीय और भ्रामक तकनीक के रूप में गलत समझा जाता है विराम। इसके विपरीत कॉमा यह दूसरों को शामिल करने और प्रेरित करने के लिए एक दिव्य प्रक्रिया, दिव्य योजना है कॉमा जिसमें एक व्यापक दृष्टि के साथ कॉमा विभिन्न व्यवहार और रणनीतिक भूमिका निभाने वाले उपकरणों के माध्यम से दूसरों का समर्थन और मार्गदर्शन करने के लिए विभिन्न भूमिकाओं का उपयोग किया जाता है विराम। उन्हें दर्शन करने में मदद करने के लिए कॉमा अर्थात कॉमा अपने दृष्टिकोण को व्यापक बनाने और अपने भय पर विजय पाकर सीमाओं से मुक्त होने के लिए प्रेरित करता है विराम पैरा उन्होंने अर्जुन को कर्मयोगी बताते हुए गीता का ज्ञान प्रदान किया कॉमा उन्होंने स्वयं अपने निर्णयों और कार्यों की जिम्मेदारी लेते हुए कॉमा अपने परिणामों को समझते हुए एक कर्मयोगी के रूप में जीवन व्यतीत किया विराम उन्होंने गांधारी के शाप का भी सम्मान किया कॉमा जबकि वे आसानी से इससे बच सकते थे विराम लेकिन वे कर्म के नियम के एक भाग के रूप में इसका सम्मान करते हैं कॉमा अपने निर्णयों के लिए स्वयं जिम्मेदारी लेते हैं विराम पैरा व्यवसाय के संदर्भ में लीला को एक ऐसे हस्तक्षेप के रूप में माना जा सकता है जिसका उद्देश्य परिवर्तन और नेतृत्व विकास की पहल में प्रतिरोधी कॉमा भ्रमित या संदेहपूर्ण कर्मचारियों की भागीदारी को प्रभावी ढंग से सुनिश्चित करना है विराम इसमें विभिन्न प्रकार की तकनीकों का उपयोग शामिल हो सकता है जैसे कि व्यावसायिक कहानी कॉमा नाटक और अन्य प्रक्रियाएं विराम ये कर्मचारियों को चुनौतीपूर्ण व्यावसायिक परिवर्तनों के दीर्घकालिक लाभों को प्रतिबिंबित करने कॉमा अनुभव करने कॉमा निरीक्षण करने और स्वीकार करने के अवसर प्रदान करती है विराम यह एक लीडर को परिवर्तन के प्रतिरोध को सरल बनाने में मदद कर सकता है विराम उन्हें परिवर्तन लाने के लिए दूसरों के प्रयासों को स्वीकार करना चाहिए और उद्धृत करना चाहिए अर्थात कहानी कहने और पुरस्कार आधारित संस्कृति को बढ़ावा देना चाहिए विराम पैरा जातिगत चुनाव यूपी का दुर्भाग्य है विराम अठारहवीं विधानसभा के चुनाव हालांकि अभी दूर हैं कॉमा फिर भी चर्चा के केंद्र में है तो बस जाति विराम राजनीतिक पार्टियां जातिगत आधार पर प्रत्याशियों का चयन कर रही हैं विराम जाति के आधार पर पार्टी सम्मेलन हो रहे हैं। प्रबुद्ध सम्मेलन के नाम पर बसपा ब्राह्मणों के उत्पीड़न के मामले गिना रही है विराम सपा जगह जगह परशुराम की प्रतिमाएं लगाने की बात कर रही है कॉमा तो निषाद व वीआईपी पार्टी के बीच फूलन की मूर्तियां लगवाने की होड़ है विराम पैरा रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया का जनसत्ता दल कॉमा जनसेवा संकल्प यात्रा के जरिए क्षत्रिय स्वाभिमान के मुद्दे को गरमाने की कोशिश में है विराम इस भेड़चाल में भाजपा भी शामिल है विराम इलाहाबाद High Court ने गाय को राष्ट्रीय पशु घोषित करने की वकालत की है विराम शायर मुनव्वर राणा भी अपने बयानों की वजह से चर्चा में हैं विराम पार्टियों के लिए गाय और मुनव्वर दोनों ही मुफीद विषय हैं विराम आज़ादी के चौहत्तर साल बाद भी विकास की राजनीति पर कहीं कोई चर्चा नहीं है विराम पूर्वी उत्तर प्रदेश की बड़ी आबादी बाढ़ से प्रभावित है। चार साल के बाद एक बार फिर बच्चे इंसेफेलाइटिस बुखार में तप रहे हैं विराम पश्चिमी यूरोप में स्क्रब टाइफस कहर बरपा रहा है विराम कोविड त्रासदी से प्रदेश की आर्थिक व्यवस्था वेंटिलेटर पर है। नेताओं की जुबान से असल मुद्दे गायब हैं विराम किसानों कॉमा युवाओं की समस्या भी नदारद है विराम देश का सबसे बड़ा राज्य जाति और पंथ के मकड़जाल में फिर उलझा हुआ है विराम सभी दलों को वोट बैंक की चिंता है विराम उत्तर प्रदेश की यही नियति है विराम।